hello friends, welcome और welcome back to my channel Afrin dress designer. Friends, आज मैं आपको maxi dress, loose maxi dress ki cuting aur stitching बताऊंगी। फ्रेंड्स, इस तरह के ड्रेस बहुत ही ट्रेंड में है आजकल और ये ड्रेस आप घर पे भी पहन सकते हो कंफर्टेबली और बाहर भी इसे पहन के जा सकते हो। चलिए फ्रेंड्स, मैं इसकी कटिंग बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, इस ड्रेस को बनाने के लिए मैंने इस तरह की तीन मीटर ड्रेस, तीन मीटर फैब्रिक लिया है रियॉन का, जो कि इस तरह का कलर है। तो फ्रेंड्स, इस ड्रेस को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने अपर पार्ट के लिए जितना भी हमको चाहिए था उतना फैब्रिक हमने तीन मीटर के फैब्रिक उसमें से कट करके सेपरेट कर लिया और फिर उसके बाद में इसको इस तरह डबल फोल्ड करके रख दिया। डबल फोल्ड करने के बाद में फ्रेंड्स हमने इसका लेंथ मेजरमेंट किया तो हमें इसका थर्टीन इंच तैयार चाहिए था, तो हमने थर्टीन पॉइंट फाइव इंच ले लिया है इसका लेंथ। और फिर उसके बाद में फ्रेंड्स इसके शोल्डर हमने ले लिया है छः इंच और इसके आर्म होल हमने सात इंच लेके इस तरह स्ट्रेट लाइन में मार्क कर दिया है। उसके बाद में फ्रेंड्स चेस्ट के गोलाई जितनी थी उससे हमने ज़्यादा लिया है ताकि ये लूज फिटिंग वाला ड्रेस है, तो इस वजह से हमने इसकी चेस्ट और वेस्ट दोनों ही थोड़ा एक्स्ट्रा लिया है। और फिर इस तरह आर्म होल की गोलाई दे दिया है, एक इंच हमने फ्रंट लिया है और डेढ़ इंच हमने बैक आर्म होल की गोलाई लिया है। और हमने फ्रेंड्स थ्री इंच गले की चौड़ाई लिया है और फ्रंट गला हमने रखा है, हमने चार इंच रखा है और बैक वाला गला हमने ढाई रखा है, यानी टू पॉइंट फाइव इंच। तो फ्रेंड्स इस तरह रखते हुए हमने राउंड नेक फ्रंट और बैक दोनों का ही मार्किंग कर लिया है। और अब चलिए फ्रेंड्स हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स फैब्रिक को मैंने टू फोल्ड किया हुआ था, इस वजह से मैंने एक पार्ट कटिंग किया है, यानी एक फ्रंट पार्ट कट किया है। अब इसी को रखते हुए हम सेम है ना बैक पार्ट भी कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरह रखते हुए रखते हुए हमने बैक पार्ट भी कट कर लिया है। अब इसके गले की कटिंग हम करेंगे। तो फ्रेंड्स पहले हम बैक गले की कटिंग कर लेते हैं। बैक गला की कटिंग करने के बाद एक फैब्रिक को सेपरेट रखेंगे और फिर उसके बाद में दूसरे वाले के भी गले कट कर लेंगे, यानी फ्रंट गले की भी हम कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स फ्रंट का आर्म होल की गोलाई हम कटिंग बाद में करेंगे। अब हम इसके गले की पट्टी को कट कर लेते हैं। तो इस तरह मैंने एक्स्ट्रा एक फैब्रिक लिया है टू फोल्ड करके और नेक मैंने उसके ऊपर एज इट इज़ प्लेस करके चौक से मार्क कर लिया है। उसके बाद में एक इंच का मार्जिन लेते हुए इस तरह कट कर लिया है। और फिर इस तरह कटिंग करने के बाद में इस पट्टी को हम इसके ऊपर रखेंगे और एक पैर की मार्जिन लेते हुए इसकी स्टिचिंग कर लेंगे। और स्टिचिंग करने के बाद छोटे छोटे नॉट्स लगा के पीछे इसको फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे या फिर हेम कर लेंगे, यानी तुरपाई कर लेंगे। तो दोनों ही गले हम इसी तरह कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। फ्रेंड्स देख लीजिए हम इसकी पट्टी भी सेम फ्रंट के जैसी कटिंग कर लेंगे और कटिंग करने के बाद में इसकी भी हम स्टिचिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब चलिए हम इसको साइड में रखते हैं और आपको मैं इसके स्कर्ट पार्ट की भी कटिंग बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स देख लीजिए ये वो पार्ट था फ्रंट पार्ट हमारा कटिंग हो गया है। अब हम नीचे का यानी स्कर्ट पार्ट कटिंग कर लेते हैं। तो स्कर्ट पार्ट कटिंग करने के लिए फ्रेंड्स मैंने इस तरह 25 इंच चौड़ा फैब्रिक चार फोल्ड करके रखा है और उसको 11 इंच लंबाई लेते हुए इस तरह कटिंग कर लिया है। और उसमें जो बचा हुआ फैब्रिक था फ्रेंड्स उसमें हमने पहले स्लीव्स निकाल लिया है और स्लीव्स को भी मैंने फ्रेंड्स इस तरह चार फोल्ड करके रख दिया है। चार फोल्ड करने के बाद में हमने 15 इंच का लंबा स्लीव्स कट कर लिया है और साढ़े नौ इंच इसकी चार फोल्ड करने के बाद में चौड़ाई थी। इस तरह हमने कट कर लिया है और कटिंग करने के बाद में जो भी फैब्रिक बचा है उसमें हम इसके घेरे की कटिंग करेंगे, यानी स्कर्ट के ऊपर पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये मैं कलियों वाला बना रही हूँ फ्रेंड्स। तो कलियों बनाने के लिए इस तरह मैंने इसको टू फोल्ड करके रख दिया है और 10 इंच नीचे का लेंथ लेते हुए और 5 इंच ऊपर का लेते लेते हुए इस तरह मैं मार्किंग कर दूँगी। और इस टोटल मैंने 10 कली बनाया है, पाँच फ्रंट पार्ट के लिए और पाँच बैक पार्ट के लिए। साइड से जो फैब्रिक बचता है उसे हम यूज़ नहीं करेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये डबल फोल्ड किया हुआ है। तो इस तरह हम दस कली कट कर लेंगे। कटिंग करने का तरीका भी मैं बता देती हूँ फ्रेंड्स पेपर पे, और इसको किस तरह स्टिच किया है मैंने वो भी मैं बता देती हूँ। तो इस तरह फ्रेंड्स आपको फैब्रिक टू फोल्ड कर लेना है और आपको जितना भी कली वाला बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप वेस्ट के अकॉर्डिंग उतना मार्क कर लें। यानी अगर आपको सपोज़ आपका कमर 20 इंच का है तो आप है ना एक इंच की कली बनाना चाहते हो तो 20 कली वाला आपको बनाना पड़ेगा। तो डेढ़ डेढ़ इंच का आप है ना ऊपर लें और नीचे आप जितना भी चाहें उतना चौड़ा ले सकते हैं। तो इसी तरह फ्रेंड्स मुझे मैंने जितना लिया है वो पाँच इंच ऊपर ऊपर कमर के लिए लिया है और नीचे हमने दस इंच यानी उसके डबल लिया है घेराई और इस तरह लेते हुए मैं इस तरह कटिंग कर लूँगी। तो, तो आप देख सकते हो फ्रेंड किस तरह मैंने इसकी कटिंग किया हुआ है यानी मार्किंग किया है। इसी तरह जिस तरह मार्किंग किया है उसी तरह मैं कटिंग भी कर लूँगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जब हम इसकी कटिंग कर रहे हैं तो एक साइड स्ट्रेट आ रहा है और एक साइड ओरेब आ रहा है। तो हम जब स्टिचिंग इसकी करेंगे तो हम ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कि जब हम स्टिच कर रहे हैं तो अगर नीचे का पार्ट हमारा स्ट्रेट है तो ऊपर का पार्ट हमें उसकी ओरेब लेना है, यानी इस तरह हमें इसकी ज्वाइंटिंग करना है कलियों की कि एक ओरेब रहे और एक स्ट्रेट पट्टी रहे, इस तरह ज्वाइंट करना है हमें। तो इससे क्या होगा, एकदम परफेक्टली आपका कली ज्वाइंट होगा। बहुत से लोग इस स्ट्रेट में स्ट्रेट और ओरेब में ओरेब ज्वाइंट कर देते हैं, जिसकी वजह से उनका पूरा कली बेकार हो जाता है और पूरी स्टिचिंग बेकार हो जाती है। स्टिच कटिंग अच्छी होती है फिर भी स्टिचिंग ख़राब हो जाती है। तो इसी तरह आपको करना है, एक स्ट्रेट और एक ओरेब लेते हुए पट्टी को ज्वाइंट करना है। इस तरह आप पूरी पट्टी को ज्वाइंट करेंगे, ऊपर से एकदम बराबर पकड़ते हुए ज्वाइंट करेंगे, नीचे छोटा बड़ा होगा तो बाद में कटिंग कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स हमारी कटिंग तो हो गई है। अब स्टिचिंग में आपको बता दी हूँ कि जिस तरह हमने टॉप पार्ट की नेक की फिनिशिंग कर लिया है, इस तरह स्टिच करने के बाद में।
उसके बाद में फ्रेंड्स हम इसके कंधे को ज्वाइंट करेंगे। फ्रंट और बैक दोनों ही पार्ट हमने स्टिच कर लिया। तो फ्रेंड्स जो हमने फ्रंट की गोलाई नहीं दी थी आर्म होल की, अब हम उसकी गोलाई भी दे देंगे गले की स्टिचिंग करने के बाद में। फ्रेंड्स ये फैब्रिक है, जो रियोन फैब्रिक है वो थोड़ा लचीला फैब्रिक होता है, यानी बहुत जल्दी फैब्रिक यहाँ वहाँ झूलने लगता है। तो हम इस वजह से आर्म होल की गोलाई हमने स्टिचिंग करने के बाद नेक की दिया है। तो फ्रेंड्स हमने इसको अच्छे से इस्त्री भी कर लिया, यानी प्रेस भी इसको कर लिया अच्छे से, ताकि स्टिचिंग एकदम फिनिशिंग में हो गले की नेक बनाने के बाद में। तो फ्रेंड्स उसके बाद में हम किस तरह इसके कंधे को ज्वाइन करते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। एक तो हमने इस तरह रख दिया है और दूसरे की पट्टी को हम लोग गले की पट्टी को इस तरह ओपन करके उसके ऊपर रखते हुए इस तरह स्टिच करेंगे। इस तरह आपका जो कंधा होता है वो कच्चा नहीं बल्कि पूरा पक्का स्टिच हो जाता है, यानी एकदम फिनिशिंग से जो भी हमारे अंदर की मार्जिन थी सिलाई की वो पूरा अंदर छुप जाती है। तो ये फिनिशिंग से बिल्कुल आता है। उसके बाद में फ्रेंड्स हमने जो स्लीव्स सिला था उसको सेंटर में लेंगे और जो हमने फ्रंट की cuting की हुई थी एक्स्ट्रा वो हम रखते हुए इस तरह फ्रंट की साइड में रखते हुए और इस तरह स्टिच कर लेंगे। इस तरह स्टिच करने से फ्रेंड आपके स्लीव्स एकदम परफेक्टली जॉइंट हो जाते हैं आर्म होल में, क्योंकि हम जब सेंटर से जॉइंट करते हैं शोल्डर से तो दोनों साइड से एकदम इक्वली ही आपके आते हैं और बिल्कुल ही इस स्लीव से झोल नहीं मारता है और एकदम परफेक्टली जॉइंट हो जाता है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, इसी तरह मैंने जॉइंट किया और परफेक्टली पूरे आर्म होल में ये स्लीव्स जॉइंट हो गए। जॉइंट होने के बाद में फ्रेंड्स मैं आपको इसकी मार्किंग, इसकी फिटिंग मार्किंग बताती हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह मैंने जितनी भी फिटिंग थी उतना फिटिंग ले लिया, यानी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री इंच मैंने इसका चेस्ट लिया है और ट्वेंटी टू इंच इसका वेस्ट लेते हुए इस तरह मार्किंग कर लिया है। फ्रेंड्स ये ड्रेस मैं loose dress बना रही हूँ, इस वजह से इतना ज़्यादा मार्जिन है। अदरवाइज़ अगर आप फिटिंग बना रहे हो, फिटिंग वाला ड्रेस, तो आप अपने ही फिटिंग के अकॉर्डिंग उसकी मार्किंग करें। उसके बाद में फ्रेंड्स स्लीव्स की मार्किंग हमने कर ली है, पाँच इंच इसकी हमने फिटिंग लिया हुआ है, यानी मोरी लिया है स्लीव्स का, और इस तरह लेते हुए हम इसकी फिटिंग लगा लेंगे। फिटिंग लगाने लगा लिया फ्रेंड्स मैंने, और हमने सारे कलियों को भी ज्वाइंट कर दिया। उसके बाद में फ्रेंड्स ज्वाइंट करने के बाद जो हमने ग्यारह इंच लंबा फैब्रिक लिया था और पच्चीस इंच सौ इंच हमने इसका चौड़ा फैब्रिक लिया था, इसको हम छोटे छोटे गैदर्स करके इस तरह कलियों के नीचे हम ज्वाइंट कर देंगे। तो फ्रेंड्स देख लीजिए मैंने इस तरह छोटे छोटे गैदर्स लेते हुए नीचे ज्वाइंट कर दिया है और नीचे उसके बॉटम को भी मैंने टू फोल्ड करके स्टिच कर दिया है। अब मैं स्कर्ट और टॉप पार्ट दोनों को अटैच कर दूंगी। तो इस तरह अटैच करने के बाद ये रहा friends final. Like and like subscribe.